शनिवार या मंगलवार के दिन चुपचाप यहाँ बाँध दें काला धागा, इतना पैसा आएगा कि संभाल नहीं पाओगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा असरकारक उपाय बताने वाले हैं जिससे आपका जीवन सकारात्मक तरीके से पूरा बदल जाएगा। आपको हर कार्य में सफलता मिलने लगेगी। इतनी खुशियाँ आएंगी आपके जीवन में कि जिसकी आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। मुख्यतः नकारात्मकता जो आपके हर काम में बाधाएं रोड़ा लाती है, घर में अशुभता लाती है, वो इससे खत्म हो जाएगी, दूर हो जाएगी। यही नकारात्मकता आपके जीवन में रोड़ा बनकर खड़ी हुई है, बाधाएं बनकर खड़ी हुई है। आप चाहे कितने भी मेहनत मशक्क़त कर लो, परिश्रम कर लो, अपेक्षा अनुसार आपको उसका फल नहीं मिलता। परिणाम धन की कमी हो जाती है, आर्थिक समस्याएं सताने लगती है और साथ में चिंताएं, क्लेश आपको परेशान करती है और फिर परिवार में अशांति छा जाती है, कलह क्लेश होने लगते हैं, पति पत्नी के बीच संवाद का जो माध्यम है वो गायब हो जाता है, लड़ाई झगड़े उसकी जगह ले लेते हैं। ये नकारात्मकता आपके आने वाले कई कारण आपके घर में हो सकते हैं। ग्रह जनित दोषों से लेकर घर में गलत जगह रखी हुई गलत चीज़ें और वास्तु दोष भी इसके कारण हो सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ा कारण होता है किसी दूसरे की नज़र लग जाना, ईर्ष्या और जलन की वजह से ऐसा होता है, हमारे ऊपर आंख गड़ाई जाती है। ऐसी नकारात्मकता हमें अपने जीवन में कभी भी आगे बढ़ने नहीं देती, हमेशा दुख और निराशा देती है। बड़ी मेहनत और लगन के साथ हम कार्य करते जाते हैं, फिर भी पर्याप्त मात्रा में सफलता हमसे कोसों दूर पाते हैं। लेकिन आज का ये उपाय एक ऐसा प्रभावशाली उपाय है जो आपके ऊपर कोई भी नकारात्मक शक्ति को हावी नहीं होने देगा। ग्रह जनित दोषों को दूर करेगा, उनमें शुभता लाएगा, जिससे आप अपने लक्ष्य को पा सकते हैं। भाग्य का लेखा जोखा प्रत्यक्ष में ला सकते हैं। ये उपाय करने के लिए आपको चाहिए होगा रेशमी या सूती काला धागा। थोड़ा सा हटके उपाय है ये दोस्तों। काला धागा बांधने की प्रथा आज की नहीं है, कई सालों से इसे हाथ, पैर, गले और बाजू में बांधा जा रहा है। मूल रूप से इसे नज़र से बचने के लिए बांधा जाता है। दरअसल काला धागा और भी कई मुसीबतें, समस्याओं से बचाकर व्यक्ति को अमीर तक बनने में काम आता है। दोस्तों, वास्तव में हमारा शरीर पंच तत्वों से मिलकर बना है। ये पंच तत्व क्या है? पृथ्वी, वायु, अग्नि, जल और आकाश। इनसे मिलने वाली ऊर्जा हमारे शरीर का संचालन करती है। इनसे मिलने से ऊर्जा से हम सभी सुविधाओं को प्राप्त कर सकते हैं। जब किसी इंसान की बुरी नज़र हमें लगती है, तब इन पंच तत्वों से मिलने वाली संबंधित सकारात्मक ऊर्जा हम तक नहीं पहुंच पाती। इसीलिए शरीर पर काला धागा बांधा जाता है। काला रंग नज़र लगने वाले की एकाग्रता से मिलने वाली सकारात्मक ऊर्जा हम तक नहीं पहुंच पाती, इसीलिए शरीर पर काला धागा बांधा जाता है।
काला रंग नज़र लगाने वाले की एकाग्रता को भंग कर देता है। इसके कारण नकारात्मकता ऊर्जा आपको प्रभावित नहीं कर पाती। इसको अलग अलग तरीके से उपयोग में ले सकते हैं और उसी के अनुसार आपको उतना लंबा धागा लेना है। ये काला धागा नकारात्मकता को अवशोषित कर लेता है। काला रंग बुराइयों को अवशोषित कर लेता है, उन्हें सोख लेता है। और इसी कारण अक्सर आपने देखा होगा कि घर के बड़े बुजुर्ग की जब आपके घर में छोटे बच्चे होते हैं तो उसको किसी की नज़र ना लगे, इसलिए काला टीका, काला धागा लेनी लगाते हैं। शादी के समय भी दूल्हे दुल्हन को काला टीका लगाया जाता है। ये काला रंग सदैव बुरी शक्तियों से रक्षा करता है। तो काला धागा लेकर आपको नज़दीक के किसी शनि मंदिर या फिर हनुमान मंदिर के पास चले जाना है। अगर आप शनिवार के दिन जा रहे हैं तो शनिवार के दिन शनि मंदिर जाएं और अगर मंगलवार के दिन जा रहे हैं तो मंगलवार के दिन हनुमान जी के मंदिर पे जाएं। अगर आप शनि मंदिर जा रहे हैं तो शनिदेव को जो सरसों का तेल चढ़ाया है शनिवार के दिन, उस तेल में काले धागे को थोड़ा सा डुबो देना है। फिर थोड़ा सा आप उस तेल को उस धागे पर लगा लेना है। अगर आप हनुमान मंदिर जाते हैं तो हनुमान जी के चरणों का सिंदूर इस काले धागे पर आपको लगाना है और साथ ही आपको धागे में सात गांठें लगानी है। प्रत्येक गांठ लगाते समय एक समस्या के निराकरण की विनती आपको भगवान से करनी है। तो आपके जीवन की समस्याएं सात गांठें लगाते वक्त आपको भगवान को बता सकते हैं। आपको धन संबंधी समस्याएं जो कार में अड़चने आती हो, संतान से जुड़ी कुछ परेशानी, कर्ज बढ़ता जा रहा हो, पारिवारिक जीवन में कलह क्लेश हो, हर समस्या भगवान शनिदेव को बता दे, हनुमान जी को बता दें और एक गांठ बांध लें। इस तरह से आप सात समस्याएं हेतु सात गांठ बांध दें। फिर भगवान के चरणों में एक दीपक जलाएं और ओम सम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का आप जाप करें। और अगर हनुमान जी के पास कर रहे हैं तो ओम हनु हनुमते नमः और साथ ही हनुमान चालीसा का भी पाठ जरूर करें। उसके बाद आप धागे को, आप जो गांठें लगाई है उस धागे को दीपक से सात बार घुमा लें। घुमाते समय भी आप ओम सम शनिश्चराय नमः और ओम हनु हनुमते नमः इस मंत्र का आप जाप जरूर करें। इस उपाय को करने के दौरान इसके बाद आपको किसी से कोई बात नहीं करनी है, चुपचाप अपने घर चले आना है। फिर उसे एक रात के लिए उस धागे को आपको अपने घर के मंदिर पूजा स्थान पर रख देना है और उस धागे को अपने या फिर जिस व्यक्ति के लिए आप ये उपाय करना चाहते हैं उस व्यक्ति के बाजू में आपको बांध देना है। आप देखेंगे कि किसी प्रकार की अगर उसे नज़र लग गई है या फिर बीमार है तो उससे आराम हो जाएगा, उसके स्वास्थ्य में भी परिवर्तन आएगा और निगेटिविटी भी चली जाएगी। एक छोटा सा उपाय और करें, शनिवार के दिन आप काले धागे लेकर जाएं और अगर आपको लगता है कि आपके घर में बहुत ज़्यादा निगेटिविटी है, आपको लगता है जैसे पैसे की आमदनी रुक गई है, आपको लगता है जैसे किसी की नज़र लगी है व्यापार में या नौकरी में, तो आप काला धागा शनि मंदिर लेकर जाएं, शनि मंदिर में लेकर जाएं और सरसों का तेल थोड़ा सा लगाकर और इस काले धागे को आप अपने मुख्य दरवाजे पर बांध दें तो एक तो निगेटिविटी कभी नहीं आएगी, दूसरा आपके घर में बुरी शक्तियों का प्रवेश नहीं होगा और पैसे आने के स्रोत बन जाएंगे। दोस्तों, काला धागा शनि मंदिर के लेकर जाएं और शनि मंदिर में आप शनिदेव के सरसों का तेल लगाकर और इस काले धागे को अपने तिजोरी पे धन के स्थान पर बांध दे तो इतना पैसा आएगा कि संभाल नहीं पाओगे। चारों दिशाओं से पैसे आमदनी स्रोत बढ़ जाएंगे, पैसे ही पैसे आएंगे और पैसे की समस्या आपके घर से दूर हो जाएगी। यानी कि अगर पैसे की आमदनी बढ़ाना चाहते हैं तो आपको काला धागा अपने तिजोरी पे बांध देना है। बहुत से लोग इसे अपने गले में बांधते हैं, बहुत से लोग इसे पैरों में बांधते हैं, अंगूठी में बांधते हैं ताकि किसी की नज़र ना लगे और बुरी शक्तियाँ आपको प्रभावित ना कर सके। लेकिन आप अगर हनुमान मंदिर जा रहे हैं मंगलवार के दिन तो आपको हनुमान जी का सिंदूर लगाकर और फिर इस काले धागे को अपने तिजोरी पे या फिर अलमारी पे बांध देना है। तो यकीन मानिए इतना पैसा आएगा कि संभाल नहीं पाओगे। शनिवार के दिन जाएं तो शनि मंदिर का सरसों को तेल लगाएं और हनुमान जी के मंदिर जाएं तो हनुमान जी का सिंदूर लगाएं। फिर इस धागे को लेकर आएं और आप अपने मुख्य दरवाजे पर अगर बांधेंगे तो कभी भी निगेटिविटी प्रवास नहीं करेगी और अगर आप अपने धन के स्थान पर बांधेंगे तो पैसे की आमदनी बढ़ जाएगी और आपके व्यापार में वृद्धि होगी, धन की कमी कभी नहीं होगी, पैसे कभी भी आपके घर में खाली नहीं रहेंगे, हमेशा धन के स्रोत बने रहेंगे। तो दोस्तों, काले धागे का ये चमत्कारिक उपाय जरूर करिएगा। अगर आप ये उपाय करते हैं शनिवार या मंगलवार के दिन चुपचाप अपने तिजोरी में बांध दें काला धागा तो इतना पैसा आएगा कि संभाल नहीं पाओगे। तो दोस्तों, कमेंट में जरूर लिखिएगा जय शनिदेव और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।